घर हंत सिद्ध सुवी उपा जाए साधू सर्ण अर्थ के प्रकाशी मांगरी के रूप कारी हैं तिने को स्वरूप जाने रागते गाई जो भकी काई को नवाई इस्तुती को उचावी गन गन तिने काई सब आजिवाई कर जोड़ बार बार बन में लावारी है मंगर का जान सुख है सोहाम चावत है ओ मेरे ऐसी गर्शा जैसी तुम दारी है आज हमारे को यहाँ चार अनुयोग के संदर्व में चर्चा कर दी है बहुत ही सुंदर्व और मार्मिक प्रक्रण है चार अनुयोग का और चार अनुयोग की इस चर्चा को आधार मनाया गया है आज है कल्क पंडित प्रोडरमल जी की रचना मोक्ष मार्थ प्रकाशक को मोक्ष मार्थ प्रकाशक गरंत के आधार से यह चार अनुयोग की चर्चा की है इन चार अनुयोग की चर्चा बहुत गरंतों में मिलती है अनुयोग किसे कहते हैं, अनुयोग का क्या स्वरूप है, अनुयोग की क्या पद्दती है अनुयोग के कथन करने का विधान किस प्रकार का हुटा है उनमें किस प्रकार के दोश परिकल बना की जाती है ये साली चर्चाएं लगवद इसी मेहने के असपास हम पिछले वर्ष कर रहे थे क्योंकि मोक्षमार के प्रकाशत आठमा ध्याय पिछले वर्ष चल रहा था तब हमने विस्तार से इस बिंदू के संदर्व में चर्चा की है उन्हें इसी चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले प्रसनता का विशह यह है कि टोडरमल जी का व्यक्तित वर्जर्चत वे यहां दिया गया है और हमारा यह मंदिर टोडरमल जी का मंदिर है माने उनका व्यक्तित हम लोगों के बीच में होना ही चाहिए जिस जगह पर हम लोग बैट कर चर्चा कर रहे हैं यह जगह टोडरमल जी की साधना इसकली रहा उनकी कारे इसकली रहा लगवक्वाने कीम को वर्ष पहले वे इसी मंदिर में यहीं विचरन करते थे यहीं गूनते थे उस समय के माहौल का जब अभी हम चित्रन करते हैं देखते हैं उन परिस्तियों को तो हमें लगता है कि इस मंदिर में पैर रखने की जगह नहीं होती थी जब यह यहां व्याख्यान किया करते थे उनकी विद्वत्ता अद्वितिय थी और उनके संदर्व में कुछ भी कहना वो सूर्य को दीपक दिखाने जैसा होगा और उनकी अद्वितिय विद्वत्ता अनेक घटनाएं अनेक चर्चाएं हम परंपरा से यहां पूर्व विद्वानों के मार्जम से किमवद्मती रूप जैंश्रती के रूप में सुनते आ रहे हैं कि वे कैसे घटने तुछे एक घटना का उलेख कई बार हम यहां करते हैं कई घटनाएं प्रोटरमल जी के जीवन से जुड़ी हुई है जिस समय ये मंदिर बना संबत 1788 में इस मंदिर की नीव लगी जी संबत 1788 विक्रम संबत और अभी चल गा है दो हियार चौटर तो चौटर अठासी चौदे वर्ष कंद लीजिए मतलब होगे करीब दो सो च्छी वर्ष दो सो च्छी वर्ष पहले जिस मंदिर में हम बेटे हैं इस मंदिर की नीव लगी ती जेपुर बसा उसके आखपस की काल की बात है जेपुर का थाल जेपुर बसने का थाल जब जेए सिंग ने बसाया था और ये मंदिर के निर्वान की प्रक्रिया ये दोनों सम थाल की बात है लगबर चार बर्षन मंदिर बन करके पूर्णों हुआ तो समद 1792 में नीशे प्रशब्स की लिखी ये मंदिर के बाहर 1792 में जब ये मंदिर पूर्णों हुआ था जब मंदिर निर्वान प्रक्रिया के दोरान था उस समय से ही यहां शास्त्र परमपरा प्रारब हो गई थी और यहां पंडिर प्रवर्ण बनारसी बंशी गर्जी वो यहां व्याक्यान करते थे तोडर मली बहुत चोटे थे और उनकी शास्तर सवा में आकर के प्रवचन सुनते थे यह सब्सक्रा में प्राब प्रविशन करते थे कोई विदेशी विद्वान बाहरी कोई व्यक्ति आपने सासी के साथ में बहार से उजल रहा था अंदर शास्त्र सवा चलती थी तो बहुत सारे शपन जूते बहाद बुले होए थे नीचे उन्हें देखका लगा कि अंदर कुछ आयूजन चल रहा है चलना चाहिए वो भी यहां आ गया सवाँ है आ करके बैठे गया चलती सवा के बीच में जब उसने बगनवाले व्यक्ति से पूचे थी कौन है विद्वान तो मालुम चला कि बैठे जरी जैन नहीं था जो व्यक्ति पे यहां आया था जो व्यक्ति यहां आया था और उसे एकदम सभा के बीच में ही शंका रग दी प्रशन रग दिया इस हमें मालुम चला है आपका बंशीघर है बंशीचर तो हम सुनते हैं तोडर्मल जी ने सभा में जब्यखते थे तो गख्ता की आग्या ले गर सत्रह प्रकार से बंशी धर शब्र का अर्थ किया और ये सिद्ध किया कि इसलिए ये बंशी धर है वहीं सवा में यहीं यहाँ बैठे हो यहीं बैठ कर सत्रह प्रकार से बंशी धर का अर्थ किया और उस व्यक्ति को ये मानना पड़ा कि जिस सभा में बेटे हुए शुरूता भी इतनी विद्वस्ता से युक्त हो उस सभा के वक्ता कैसे विद्वान होंगे हम यह भी चर्चा टोडरमल जी के संदर में सुनते रहे हैं कि पढ़िजी जब पहली बात पहले दिल कक्षा में पढ़ने के लिए गए पार्ट शाला में पढ़ने के लिए गए पार्ट शाला मतला विद्वान है इसकुल जो कुछ भी कहो आप उस जमाने का तो का का जब पढ़ाते थे पहले दिन आये हुए वालक को भोड़ पर लिका का आ अस हलार वाला और लिखने के लिए कहा तो टोडरमल जी ने पहले दिन वो लिख दिया फिर दूसरा लिख दिया तीसरा लिख दिया माने पहले दिन पूरी वारत जड़ी वो बिना किसी के पढ़ाएं चिखाएं निखाएं हुए वो ट्रोडरमल जी ने लिख दी तो उनके अध्याता हो भी लगा कि ये क्या प्रतिवा है इस वानक की ये वानक जरू कुई नहीं बहुत बड़ा काम करें कुछ परीचे यहां इन्होंने दिया है कुछ बाते हम यहां पढ़ते हैं और फिर और कुछ बाते हैं तोडरमल जी के संदर्द में हम आपको बतलाएंगे देखिए यहां आचारे कल्प पंडिट टोडरमल जी व्यक्तित्व एवं करत्रित्व माने उनका व्यक्तित्व क्या था और उनके द्वार की ये काम क्या थे आच्यारे कल्प पंडिट टोडरमल जी के पिता शिरी जोगी दाज जी खंडेलवाल दिगंबर जेन गोधी का गोत्रज थे टोडरमल जी की जो गोत्र थी वो गोधी का थी गोधी का थे खंडेलवाल दिगंबर जेन समाज के थे और हमारे भी बीच के जिस समाज से हम लोग बिलॉंग करते हैं उसी समाज के थे पिता का नाम जोगी दाथ जी था और मां का नाम था रम्भा भाई थे इनके माता पिता का नाम हो गया विवाहित थे टोड़रमली जाओ उनके दो पुत्र थे टोड़रमली थे एक थे हरिश्चंड और दूसरे थे गुमानी राम नाम सुना है आपने हरिश्चंड और गुमानी राम आपके यहां तो मंदिर की आमनाई भी वही है गुमानी राम महानु प्रतिवाशाली और उनके समान ही करांती कारी थे तोडरमल जी के समान भी करांती कारी विद्वान थे और गुमानी राम जी भी तोडरमल जी के पुत्र भी माने उनके पुत्र की विद्वत्ता भी अद्विती थी कम नहीं थी पता है इन गुमानी राम जी के नाम से जो मंदिर चलता है दिवान बदीचिन जी का मंदिर गुमान नाम जी का मंदू कहलाता है लेकिन वहाँ तोुब क्या प्रिश्थी है सब्सक्राइबिखा के सामने टोलें के मंदू के सामने कॉर्न पर मंदर है वो दीवान बदीचंजी का मंदर कहलाता है वहाँ दीवान बदीचंजी के मंदर में गुमान पंथ आमनाय चलती है जो पूरे विश्व में एक ही मंदर में चलती है गुमान पंथ वो क्या है उस पंथ में क्या है उस आमनाय में कैसा है वहाँ का चलन तो इस गुमान अपंध आमनाई के लाई जब तोड़रमन जीए इस मंदर में रेक्यान करते थे संधे प्रहचम सुनते हैं और हजाज़ों Q-On सुनते थे कि यहां इसी समा में बैटकर तो झासा लिखते थे समा में चर्चाईंग करते जैन परंपरा और जैन आमनाई की सुरक्षा की द्रश्टी से उन्होंने बहुत बड़े क्राम किये तोडरमंदीन कि कहा जाता है यह जो पंडीजी थे यह जब चर्चाएं करते थे जब इन्होंने अपना गरंत मोक्षमारी प्रकाशक लिखा तो मित्यात्रों के ऊपर काफी चूट मारी इन्होंने और जैनत्र की सुरक्षा के लिए इन्होंने अन्य मत्यों के भी सेंकणों गरंतों को पड़ा था विश्णु पुराण शिव पुराण नार्पंडे पुराण अनौलों क्या-क्या सारे दुनिया बर के गरंत गीता मावारत के श्लूप और अनगिंती शास्त्र शैव के नई आईकों के वैशिष्णों के मिमान सकों के चारवार दर्शन संबंदी मुस्लिम दर्शन संबंदी और अन्य जितने भी धरम संपरगाई करते थे सबके शास्त्रों को टोडरमल जी ने बहुत गहराई से पढ़ा था और उन ग्रंतों से उनके द्वारा प्रचलित प परस्पर में तुलना थी और सारी चर्चाएं करते हुए उनकी बातों का खंडन किया कि आपके यहाँ जो प्रचलित परमपरा चल रही है यह ठीक नहीं नहीं के शास्त्रों में उनके द्वारा कही बाती जो परस्पर विरोधी दिखाई देती है उनका उल्लेक किया उनके जैन शास्त्रों का प्रमान बतलाते हुए जैन शास्त्रों की जैन दर्शन की प्राचीनता सिद्ध की कि देखो आपके दर्शनों में भी यह सिद्ध हो रहा है कि जैन दर्म प्राचीन है आपके शास्त्रों के उल्लेक प्रमान से भी यह सिद्ध हो रहा है कि जैन दर्म प चलती थी तो निश्चित रूप से सभा में विरोधी लोगों का हो जाना भी स्वावाव एक बात है आप जिन का निश्यत करेंगे वे लोग भी विरोधी हो जाएंगे आप जिन माननताओं का खंडन करेंगे सत्य की कीमत पर किसी से समझवता नहीं करते हुए मैं कहता हूँ जैसे अभी जन्माश्च में आदी प्रसंदन की चर्चा चल रही थी तो आपने जिन किसी व्यक्ति का निश्यत किया उसकी माननता का तो सामने वाला व्यक्ति क्या कहेगा विरोधी हो जाएगा अपना हमें तो सत्य का पक्षे है भई हमें किसी से कोई लेना देना नहीं किसी से कोई लागर पेट नहीं है ऐसे विकल पूरवक ऐसे विचारों पूरवक परड़े टोरवनजी साब ने वो सारा प्रतीपादन किया इतना ही नहीं यह सारा वर्रणन तो उन्हों ने किया ग्रहीद मिठ्यात्री तो तो यह रूप में पांचमारों प्रकाश के फिर छटे अध्याई में उन्होंने जैन कुल में उत्पन होने वाले ग्रहीद मित्यात्रियों की चर्चाए जैन कुल में जनम लेकर के भी जो बाहरी देवी देवताओं को जो मानते हैं वो ऐसी मानताओं का फूख खंडन किया तो जो जैन ही लोग थे वो भी कुछ विरोधी होने लगे फिर आगे बढ़ते हुए छटमे अध्याई के पश्चात्र साथमें अध्याई में आकर उन्होंने जैन शास्त्र पढ़ने वालों को भी नहीं छोड़ा माने जो ग्रहीत में त्यात्पसी तो दूर हैं कुछ लेकिन फिर भी उस मोक्षमार को प्रकाशक गरंत का पेज नंबर 220 वो पढ़ने ही होगे है वो प्रश्ट पढ़ने ही होगे है 220 पेज इनके द्वारा लिखा गया उसमें उन्होंने दान देने वालों की खिचाई की उन्होंने प्रिजन करने वालों की खिचाई की उन्होंने भक्ती करने वालों की खिचाई की उन्होंने व्रत उप्वासादी करने वालों की खिचाई की उन्होंने शास्तर स्वाध्याय करने वालों की खिचाई की बने किसी को नहीं ठोड़ा हो उन्होंने विचाई करने का अर्थ बिना मतलब टांग खेचना नहीं है सच में, सच्चे अर्थों में कि तुम भक्ती तो करते हो ऐसे ऐसी चर्चाएं की हैं उन्होंने उस पेज पर, पेज नमर 220 उन्होंने चर्चा की है भगवान के सामने खड़ा होकर बख्ती करता है मूं से पाठ बोलता है द्रश्टी कहीं घूंती रहती आने जाने वालों की तरह और पाठ में क्या भाव है उसका विचार नहीं और अपने आपको धामात्मा समझते अब बोलों क्या क्या गल्टी थी स्वरूप बताएं ने उन्होंने भई तु भक्ती कर रहा है भंगवान की तो जो इस्तुती बोल रहा है तेरा उप्योग उस भक्ती और इस्तुती में होना चाहिए तेरा उप्योग आने जाने वालों की तरफ नहीं होना चाहिए मुक्षे क्या बोल रहा है है निदा कांग हुम रही है और मन कहीं और दोड़ रहा है इसका नाम तो भक्ती नहीं ऐसे ही व्रता दिक्ती चर्चा की ऐसे ही उक्वासा दिक्ती चर्चा की भूखे रेगर के अपने आप नातमा समझता हैं लेकिन उक्वास पा जो सच्चा फल विशेक शाय से विक रखती उस और तेरा ध्यान.. नहीं .... दान देता है तो ऐसे दान देता है जैसे अपनी प्रशुंसा हो जैसे अपनी महन्तिता हो जैसे अपना नाम हो तो यश्प्रतिश्चा के लोब में दान देता है हमारे आहां जेंद परंपरा में दान की इ Emily कही है कि एक हाथ से देने तो दूसरे हाथ को भी पतामें लगे तूने दान नहीं दिया तूने तो मान किया है उनके द्वारा जो किया गया है निरूपन था हो निरूपन तो यथार्स था पूजन प्रबावनादी कारियों में लगे हुए व्यक्तियों के बारे में बात कही शास्त्र स्वाध्याय करने वाले व्यक्तियों के बारे में बात कही कि पढ़ता है तो पद्दती हूप से पढ़ जाता है चास्त्र के मर्म को समझने की तरह अपना उपियों को नहीं लगाता ये साथवे अध्याए में आकर ये वर्णिम होने करा आठवे अध्याए लिखा चारा मुल्मों की चर्चा थी तो कहने का मतलब जब ये प्रसंगे इस प्रकार के चलते थे जब समाज में व्याब्त विक्रतियों को दूर करने का भी प्रयास करते थे और उसके उपर निर्भीकता से निडर होकर के जब एक कलम भी चलते थे और प्रतिपादन भी करते थे तो कुछ लोगी विरोधी भी हो सकते है राजा से जाकर के उनकी शिकायत हुई इसाव यह हमारे मत का बंडन करता है विरोध करता है और उसके मुख्य तिर्दार जो थे विरोध करने वालों में मादो सिंगी के खामने जब ये बात पहुँची और श्याम तिवारी का नाम उलेख बिल्कुल इतिहास में उलेख है आप जैपुर जैन इतिहास में उठा करके देतेंगे तो वहाँ आपको ये चर्चा मिल जाएगी उनके द्वारा किये विरोध के कारण और इनके उपर इल्जाम लगा दिया गया विरोध का और राजा के द्वारा विद्वेश के कारण वो उनको हाथी के पैर के दिशे को चलबा दिया गया प्रोडरमने जाएगी कौने 300 साल कुरानी घटना है दाइसो कौने 300 साल के बीच में यहीं जैपुर में जैपुर के रहने वाले थे क्या इस्तिती हुई होगी क्या परिस्तिती हुई होगी आप उस द्रश्य को सूच नहीं सकते हैं कि शिपाही आपरे राज़र्मास से शास्तित लिख रहे थे वें जो काम कर रहे थे उनका साहित देजब्ट कर लिया गया उन्हें ले जाय गया वहाँ राजर्मास पेश दिया गया और उनकी कुछ नहीं सुनी और राजा ने चुंकि वो जो भरा था ना जहर दुमाख में आदेश दे दिया गया कि इनको यहां तो जहां भी मैदान भूपा जो भी होगा हाथी के पैर के दिशे उचलबा दिया जाए बिल्कुल हसते और मुस्वराते हुए किसी प्रकार का कोई द्वेश नहीं गड़ा क लिए गया हाथी को बला करके हाथी ने पाँ उठाया पाँ नहीं रखा उनके उपर इन्हें घटना मिलती है उलेख बतलाते हैं सरे के और उन्होंने निवेदल किया आथी से को अंतिक उपदेश दिया उन्होंने टोड़रमंदीने वहां वह साथी को कि भाई इसमें तेरा अब उपदेश सुनकर के हाथी की आंकों से आंसो टपकने लगे जीवन पुड़ा हो गया उनका तो यह ऐसी घटना जब यहां घटी इस मंदिर में तो हो सकता है और पर बाद में जैपुर का इतिहास इस बाद को बतलाता है कि पूरे जैन समाज में विरूत का वाता वरण ना हो इस वजए से बहुत काम हुए कुस्तन है यह सब इतिहास में उपलब्द हैं सारी बाते आप उठा करके देखेंगे तो लेकिन तत्का जो परिस्तितियां बनी तो यहां चास्त्र सब्सक्राबंद जैसे हो गई तो पूर्डबल जी के पुत्र जो थे गुमानी राम जी उन्होंने प्रवचन करना प्राणद किया लेकिन कि इस मंदर में वह घटना को कुछ बंद हुआ कुछ समय के लिए कुछ दिनों के लिए कुछ मेहनों के लिए तो गुमानी राम जी ने बदीचंजी के मंदर में जाकर वह अपना वहां शास्त्र सब्सक्राब नारु लिए गुमानी राम जी भी इतने कटर थे इतने द्रड़ते के दान का पैसा कैसा होगा आज तर वह परंपरा चलती थी हम सुनते हैं और गुमानी राम जी के मंदर में गुल्लक निशेत थी मंदर के पंचों दौरा कि कोई भी व्यक्ति पाप की कमाई करेगा अनिती अन्य है बेवानी की कमाई करके और गुल्लक में लाकर के पैसा नाल देगा तो पैसा यहां आनीती अन्याएगा हमारे मंदर में नहीं लगेगा हैं मंदर के पंच लोग और उनके परिवार के सदस से ही किया करते थे पंचामरतादी नहीं होने की तो बात लगी एक हैर वो तो है ही बात लेकिन फिर में अत्यजिक शुद्धता की जो परंपरा जो चलती थी वो गुमान पंथ मोने धरता और कटरता के रूप में वहां च करण को जब हमने समाधी मरण के प्रमचन किये थे वह मोक्षमार को प्रकाशक अदूला जाए गया गरंत अंतिन शब्द सूद गया वहां तो उसके पश्चाती शायद धटना से प्रभावित हो करके यह समाधी किसे कहते हैं और समाधी मरण किसे कहते हैं वह गुमाने नाम मंधिन ने लिखा वो मोक्षमार को प्रकाशक के आदार से पीछे परिशिष्ट के आदार से अपने पहले यहां पड़ा था तो यह कोड़रमल जी अध्यू की विद्वान थे और अपने मंदिर में यहां बैठ करके उन्होंने अपूर को कारिय किया आज भी कोड़रमल जी समय से ही बदीचन जी के मंदिर पहुँच गया तो हस्तलिकित मोक्षमार को प्रकाशक बदीचन जी के मंदिर में है और अन्य गरंत हो हमरे यहां उपलब दे हैं देखिए ऐसे थे करांतिकारी इनके उत्तर गुमाने आम जी इससे हूँ परंपरा वहां उस मंदिर की प्रा कंतों उन्हें अपनी आजीवीका के लिए कुछ समय सिंखाना अवश्य रहना पड़ा था कि सिंखान इनको जाना पड़ा अपनी आजीवीका के में जैपुर के पास में पाझी के सिंखान के लिए यहां दिल्ली के एक सल करके यहां कारें शरी Lewis wegen आजिवीन की क्षुटी से फिर जब जैपुर से वहां चले गए चुडब मलजी तो इनको तलाशते हुए ब्रह्मोचारी राय मलजी , जैपुर आये ब्रह्मोचारी राय मल जी उन्होंने इनकी प्रतिवा के बारे में बहुत कुछ सुन रखा था और जैपूर आये इनको तलाशते होए तो बाद में इनको मालूम चला कि यहां नहीं है टोडरमल जी और यह तो आजी वीता के लिए सिंगाना चले गए तो उनको पोश्चते होएं सिंगाना गए अपनी शंक्साओं के समादान के लिए और उन्हों ने वहां टोडरमल जी से गोमटसार पढ़ा ब्रह्मचरी रायवाल जी ने गोमटसार पढ़ा फिर उन्होंने निवेदन किया टोडरमल जी से यह आप इस गोमटसार ग्रंथ की तो तीका किओं नहीं बना देते हो याझ्या क्यों नहीं करते हो जिनके निर्देशन में श्रवन बेनगुला की वाओ वली स्वामी की प्रतिमा बनी थी जिसका मामस्तकाविशेक अभी वापत पुन है 2018 में फरवरी में होने वाला है तो वो नेमी चंद्राचारे का ग्रंत गोमट सार जीवकान गोमट सार कर्मकान लब्धी सार शपना सार इन ग्रंतों की तीकाएं सम्यज्ञान चंद्रीका के नाम से ब्रह्मचारी रायमल जी के निवेदन पर टोडरमल जी ने लिखी टोडरमल जी ने जैपुर आने का निवेदन किया उनको और जैपुर आकर के जैपुर जैन समाज को बहुत अधिक क्या कहें हैं खरीब होती सुनाई आई उनके लिए ब्रह्मचारी रायमल जी ने कि यह जैपुर जैन समाज, तुम यहां विद्वानों की कदर नहीं कर सकते, इतना बड़ा समाज होते हुए ही, एक विद्वान को यहां से जाना पड़ है आजिवी का के लिए, यह पुरे समाज के लिए शरम की बात है, और ऐसा कहतर के जैपुर जैन समाज के दौरा वापस उनको आवनकृत किया गया, और जैपुर यहीं अपने इसी मंदिर में आता है, उन्हें उन्होंने व्याक्यान परमपरा आदी, प्रारंब की, आजिवी का आदी सब उन्होंने छोड़ी और सारी व्यवस्ताएं समाज के बात गम से होती थी, यहां काम करते हैं समाज का, ज तोडरमल जी के बारे में जब अपने मोखश्मार को प्रकाश्र कम श्रू किया था, तो उसके प्रस्तावना में बहुत सारी बातें पढ़ी हती, इन तोडरमल जी के बारे में, यह तोडरमल जी, जब यहां से रिशास्तुम्हों पढ़ते थे, गॉमट्सारा भी पढ़ते तो उन्हें कुछ जरूरत महसूस हुई दवलादि ग्रंथों के बारे में शत्खंडागाम हमारे जहन परंपरा का पहला ग्रंथ है लिपिबत ग्रंथ लिखा हुआ शत्खंडागाम उस ग्रंथ की टीका है दवला और इनहें ग्यात हुआ कि यह जो धवलादिक है यह वहां दक्षण भारत में उपलब दे हैं कंणर भाइशा में तो टोडरामल जी यहां से गए दक्षण भारत में और सुनते हैं ऐसा कि अपने चार पास साथियों के साथ ने जब जैपुर से वे दक्षण भारत गए तो उनको पहुंचने में तीन-चार मेहने का समय लग गया बैल गारी से रुकते हुए 25-30-40 किरो में चलते हुए फिर रात्री विश्राम करते होंगे दूसरे दिन पर भोजनादी लेकर के फिर चलते होंगे फिर बैल गारी कि में तो आकर प्रानी तो है तो ऐसे चलते चलते दो,-3-4 मेहनों में वो दक्षण भारत पहुंचे ऐसा भी सुनते हैं हम कि टोडरमल जी ने अपनी योग्यता और अपनी प्रतिवास के बन पर कंणड लिपी को पढ़ना सीख लिया था कंणड लिपी कैसी लिपी है आप जानते हैं आपने उने देखा है कभी कंणड देखी है आपने हमने देखी है और कई करनाटक के विद्याती भी हैं करनाटक में कई बार गए भी हैं हम प्रोजर भी किये हैं वहां वहां वगरे में तो वो जो लिपी है कंणड लिपी वो ऐसी जले भी जैसी बोल बोल पर आप उसे देख लो तो आपको अंतर ही हमज़ में नहीं आए कि यह अप चुनों अपनी प्रतिवा के बल पर उस कंणड भाशा को वो उन्होंने सीखा दुर्भाग्यरा एका ब्यक्ति की उस दोड़ान डेती हो गई साथ में जाने में और दुर्भाग्यरा कि उनको धवलाजी ग्रंथ उपलब्द ना हो सके प्राप्त नहीं हो सके खेर जो पी रहा लेकि वे वहां दिल्ली के साउगार के यहां कारे किया करते थे प्रोड़रमल जी परमपरागत मान्यतानुसार उनकी आयू 27 वर्ष की मानी जाती है छोद्भूज का विशे है कितने वर्ष की उनकी उम्र रही होगी 27 वर्ष मानी जाती थी किन्तु उनकी साहित के साधना ज्यान वे नवीन तम प्रात उल्लेखों द्वारा उल्लेखों तथा प्रमाणों के आधार पर यह निश्चित हो चुका है कि वे 47 वर्ष तक अवश्य जीवित रहे लेकिन 47 वर्ष की बहुत जादा उम्र नहीं होती 47 वर्ष की अलपायो में उनका देहाउसान हो गया देहांत हो गया प्राना थो हो गया उनका जीवन पूरा हो गया 47 वर्ष की उम्र में जो भी लायू पूरी होनी थी इतना ये उनका जीवन था तो खत्म हो गया एक बहुत पुरानी बात है मेरे को एक बेशेशंक मिला था वीरवाणी का पंडित भामर्लाल जी न्याय केस आपने नाम सुना होगा हाँ मिले हमारे को रिलेशन भी लगते हैं मेरे जी आई जी लगते हैं उनके पिता थे मेरी बुगा की लड़की के खास बुगा की लड़की के ससुर जी थे ममर्लाल जी न्याय थे वो वीरवाणी नाम का एक विशेशांक उनका निकाला हुआ मेरे हाँ लगा था भी कुछ समय पहले दो-चार साल पुरानी बात है उस विशेशांक का टोडरमन विशेशांक ये कब निकला ये विशेशांक लगबर समय लीजे आप सन 1970 के आसपास 68-70 के असपास की मेरे ख्याल से विशेशांक हूगा हूँ उसमें सारे देश के विशेशांक लगबर समय में पंडी चेन समधाज जी ने आयती है तो रहसी वड़े वड़े विशेशांक लगबर समय में थे जो विद्वान थे यानि मानली ये कोई 70 साल का विद्वान है तो और पिछला 50 साल उसके ज्यान में है मानले 100 साल तक तो उनकी देखी हुई बाते होगी और वे यदि अपने दादा जी से बात करते होंगे तो चेर्चाएं लगबर मिल जाएगी तोडरमल जी के आश पास की घटना है तो कहने का मतलब ये है कि ये जो चेर्चाएं हैं ये बहुत हद तक सारा जेपुर्जेन समाज हैं ये तोडरमल जी का उपकार मानता था और करतग्य था और आज भी मैंने टोडरमल जी की विद्वत्ता को सब स्विकार करते हैं, सब मानते हैं यह बात अलग है कि टोडरमल जी के नाम से जो इसमारत बना दिया गया गोदीका जी के द्वारा, पूरण छंजी गोदीका क्योंकि वो गोदीका थे ना, सेट थे, बहुत बड़े सेट थे और यह भी गोदीका पर टोडरमल जी तो जब गोदीका तोडरमल जी को गोदीका थे, तो उनके नाम से इसमारत पोने बनाता है तो ऐसे विचार पूरवक उन्होंने पर प्रस्ताव रखा और अपनी जो जमीन थी वापु नगर बे वो देखर कि यही इसी मंदिर मे बैठकर, लोटरमल जी का मंदिर इसी मंदिर मे बैठकर, वो टोडरमन इसमारत बनने के लिए पूरी की पूरी योज़नाए बनी आग पचास साल हो गए, 1967 में वो टोडरमल इसमारक बना था, पचास साल हो गए, 2017 चल रहा है, अब इस परनी जेंती महुसमा बनाया है, तो पूरी की पूरी योजना को टोडरमल इसमारक बननी की योजना ये भी, यहीं मंदिर में बैठ कर, सारा जैने समाज साथ में था, और सब के लवारा विचार, प्रस्ताव, योजना बनकर वो टोडरमल इसमारक बना, लेकिन समाज में कुछ दिरूद का वातावरन जैसा बना रखा है, यकि ऐसा कुछ माहूल है नहीं, भूना नहीं चाहिए, खेर जो भी है, अपन तो बात कर रहे हैं, उस व्यक्तित्व के त दावरा, ब्रमचारी रायमल जी, सदातुदास जी का असलिवाल, वने ऐसे ऐसे विद्वान पिछले 300 वर्षों में इस तोडरमल जी के मंदर से जुड़े हुए हैं, कि जिनके द्वरा किये गए कारियों को यह हम देखे हैं, तो हमें सहज ही गौराओं की अरुदी होती है उनकी शंकाओं के समानां के लिए पत्र कहा कहा से आते थे टोड़रमल जी के पास में, वारे एक तो प्रसिद्ध पत्र जो कि मुलतां से बुनता हुआ, जहानाबाद होता हुआ यहां आया था, वो प्रसिद्ध है, जिसका जवाब टोडरमल जी ने दिया था, इससे हमें पता लगता हैं कि अंजान दो भी जहां चिट्टी भीजना और चिट्टी का जवाब प्राप्त होना इतना पठिन था जिस जमाने में कि दो दो तीन तीन मेहनों में चिट्टी पहुंचती थी और चिट्टी का जवाब आता था ऐसे समय में भी अपनी शंकाओं का समाधान ज माने इसके पता लगता है कि वे कैसे अग्जिती विद्वान थे एक उलेग मैंने दो-तीन दिन पहले भी आपनों के सामने किया था कि टोड़रमल जी ने अपने समय में एक इंद्रधज विधान लिखा था लिखा नहीं था कराया था आठधिल का अश्ठा निकामे वो इंद्रदधज विधान के समय में उपलबद है इतने वर्षों बाद में भी और нас ilumान पत्रीका आपटा लगता है कि वो पत्री का जैपुर के पास-पास में कितने क्षेत्रों में गई थी और कितनी जगों से लोग आमंत्रेट हुए थे और वो जो आयोजन हुआ था वो आयोजन जैपुर के बाहर मोति डूगरी पर हुआ था जैपुर के बाहर जो आज मोती डूरी जैपुर के बीच में हो गई है चार दिवारी तक था आज के सतर साल पुरानी गटना हम लोगों से सुनते हैं पुराने लोगों से तो बतलाते हैं कि ये दर्वाजे बंद हो जाते थे साहा नेरी गेट बंद हो जाता था बाहर सब जंगल था तो अब मोति डूमरी जो थी जो जगे थी वो जगे बाहर खुला मैदान था वहाँ तो उस खुले मैदान में वो इंदर्दवज़ विदान का बहुत बड़ा आयोजन ये इन पड़ी जी के निर्देशन में इनके इसानित दिवें जो हज़ारों लोगों ने उस विदान का लाव लिया था ऐसा सुना जाता है कम से कम आठ से दस हज़ार लोगों उस विदान में थे इतना वड़ा वो आयोजन था क्योंकि हज़ार एक लोग के आसपास तो यहां मंदिर में चारों तरह उपर नीचे सब तरह भर करके आठ सो अजार लोग तो उनका प्रवचन सुनते थे यहां बैठ करके तो दस अजार लोग यदि उस विदान में उस आयोजन में आठ दिन तक होए है तो कौन से आज शरी की बात है देखिए यहां एक प्रशस्ती इधर अपने बनाई है कुछ समय पहले दस वारा साल पहले जिसमें यहां इस मंदिर से जुड़े हुए समझ से बिद्वानों के नाम उलेख जिन जिन के उखलब तो हो सके पिछले तिन सो वर्षों में किसने कितना यहां यूदान दिया काम किया उन सब के नाम उलेख वहां किये हुए बहुत लोगों ने चातुरमास किये यहांपर वर्णी जी के चातुरमास का उलेख मिलता है उलेख मिलता है मेरे तो जनम के पहले भी बात है सन 1964 किया आप प्रतिक्ष दर्शी हैं उसके वर्णी जी ने यहाँ चातुर मास किया इस मंदिर में और बहुत उस समय का माहौल आपने देखा है अपनी आँखों से यह सब पढ़ते थे लास में वर्णी जी जब पढ़ते थे गणेश किसा जी वर्णी भी बाते बड़े वर्णी जी माने वर्णी जी भी आज विद्वत परंपरा के ऐसे विद्वान माने जाते हैं जिन्नों ने विद्वत परंपरा को पुनर जी भी किया ऐसे विद्वान थे गणेश किसा जी वर्णी यह वर्णी जी लगड़े कि समाधी सभी विद्या सागर जी के संग में हुई शुलक जिनेंद्री जी वर्णी का युग्णान भी कम नहीं है इसरी में उनकी समाधी हुई और मेरा तुछ था जिनेंद्री वर्णी के उपर फिच्डी का काफी प्रयास भी किया तो सारा उसके समद में जिनेंद्री वर्ण उलेखों से कि उनकी उम्र 47 वर्ष की रही और वे 47 वर्ष तक जीवित रहे उनकी म्रत्यूति थी दिक्रम संवत 1823-24 लगभग निश्चित है अते उनका जन्म दिक्रम संवत 1776-777 में होना चाहिए 24 पिश चल रहा है तो लगभग तीन सो साल होगे तीन सो साल पहले उनका जन्म होगा था उन्होंने अपने जीवन में छोड़ी वड़ी बारह रचनाएं लिखी प्रोडरम अल्ली ने उपर लेखते तो की जो थोड़ी बहुत बाते हुई उनका उल्लिक्ट किया अब उनका कर्त्रत बतला रहे हैं जिनका परिमान करीब एक लाफ श्लोग प्रमान हैं एक लाफ श्लोग प्रमान मैंने किसी विद्वान के माद्यम से इतना बड़ा कार्य किया जाना ये बहुत दुरलब दिखाई देता है और इन्होंने जो ये काम किया जो लेखन काम किया जो शंकाओं के समधान का काम किया मैंने इनकी प्रतिवा को देखकर लोगों ने इनक भी दिखंबर संति यहां नहीं था पूरे जैपुर में नहीं पूरे हिंदुस्तान में नहीं इसविष्द्व की धर्टी पर नहीं था बीच में लख तीन सो चारतू वर्ष का काल एसा रहा अंतराल काल जिस समय में एक भी दिगंबर सादू का सद्वाव इस दर्ती पर नहीं था वो गैप था एक भी नहीं थे सादू तो ये जो टोड़रमर्जी ने जो काम किया तो लोग ऐसा कहते थे कि इस यूग ने इस काल ने जो काम आचारी ने के दोरा किया जाने योग यह है उठीका है लिख नहीं और सादू सर्जन का काम आपके दोरा किया गया तो आप कैसे हैं आचारी कल्प तो आचारी की परिकल्प ना की गई इनके संदर वोगे आचारी नहीं थे लेकिन आचारे की कल्प न जो काम आचारे के ज़ारा किया गया वैसा काम आपने किया इसलिए आप आचारे कल्प पंडिक टूडरमल जी कहलाए एक कल्प शब्द का अर्थ होता है दूसरा अर्थ कल्प वरक्ष के अर्थ में कल्प वो कल्प वरक्ष क्या होता है कि उस कल्प वरक्ष से आप जो मांगो वो मिल जाता है तो ऐसे ही टोडरमल जी ऐसे कल्प के समान थे ऐसे कल्प वरक्ष के समान थे चारों अनुयोगों के ऐसे ग्याता थे प्रतवानु योग, चरणानु योग, करणानु योग, द्रव्यानु योग किसी भी अनु योग और किसी भी गरंती की गहराई की बाते यदि उनसे पूछी जाए तो जैसे कल्प वरच्च से मागने पर मिलता है उस तरह से उन से पूचने पर उसका समाधान मिल जाया करता था इसलिए भी वे कल्प कहलाए ऐसे उनका नाम हो गया आचारे कल्प ये उबादी हो गई उनके साथ में अपने टोडरमल जी तो उनका नाम था यह देखिए छोटी बड़ी बारह रचनाएं आपने लिखी जिनक का परियान करीब एक लापिश लोग प्रमान है पांच हजार प्रश्टों के करीब जतना बड़ा काम हुआ उनमें से कुछ तो लोगप्रिय गरंथों की विशार प्रमानिक पीकाएं हैं लोगप्रिय गरंथ माने गोमट सारादिक त्रलोग सारादिक ये बहुत लोगप्र जरंट थे और उनकी विशार्टी काएं हैं और कुछ हैं स्वतंत्र रचनाएं वे गद्य और पद्य दोनों रूपों में पाई जाती हैं आप लेखत भी बहुत जबनुस्त थे गद्य और पद्य दोनों ही आपका बहुत परिपक्व था हिंदी साहित्य में हिंदी साहित्य की बात कर रहा हूं मैं जैनियों की बात नहीं कर रहा हूं हिंदी साहित्य में टोडरमल जी का मोक्ष मार्ज प्रकाशक अपने आप में ऐसा प्रोड गरंथ है इतनी सुन्दर रचना हैं वो कि टोडरमल जी के पहले और कोई भी गद्य रूप में इतनी दोनों रूपों में आपकी रचनाएं हैं, मोक्ष्मार्थ प्रकाश्यक आपका मौलिक गरंथ है, रैसे पुन्चेटिए आपकी मौलिक है, गोर्मट सार्थ पुजा तीन सो साल पहले आपके द्वारा लिखी गई, समविशरन रचना का वर्णन ये भी आपका मौलिक वर्ण और हो सकता है कि आपके जो समविशरन वर्णन जो आपका जो टोटा मौलिक वर्णा लिखा गया, इसको आधार बनाकर आपके पुत्र गुमाने राम जी के निर्देशन में या आगामी लोगों ने वो बदीचन जी के मंदर में समविशरन की पुरी लकड़ी की और बनाई गई, पदीचन जी के मंदर में सेकंड फ्लोर पर, जहाम अंडल की मिटिंग होती है, क्या साथ, कभी भी देख लो, उसमें क्या है, चलिए और कौन से रचनाएं, पुरिशाद सिद्ध्य उपाए भाशा ठीका, ये भी आपके द्वारा लिखा गया, आत्मान उशा प्रकांड भाशा ठीका, आर्थ संद्रश्टी अदिकार, ये सब गोमट सार नेमेचंद्राशारी की रचनाएं हैं उनकी ठीकार, लब्दी सार भाशा ठीका, शपना सार भाशा ठीका, और तिलुक सार भाशा ठीका, बाशा मतलब कात्कालिक भाशा में उन्होंने उसकी व परन्त आपके व्यक्तित्व कर्तित्व के संदर्व में जो कि डॉक्टर हुकम चिन्जी भारिली द्वाराद की गई पीएच डी है उन्होंने इन पर पीएच डी की तो शोत पोच करके जो भी बाते हैं वो सब उन्होंने लबग तीन सो पेजों में प्रामाणों के साथ में राजा के प्रमाण, उनकी प्रतियां, कांकां की प्रतियां, कौन-कौन से शास्त्र बंडारों से उस लब्द प्रतियों के आधार पर वो सारी बाते उन्होंने लिखी है प्रस्तुत पाथ मोक्षमार के प्रकाश्चक के अश्टम अधिकार के आधार पर लिखा गया है मान उन चार अनुयोगों की पद्दती किस प्रकार की रही है। इसका बहुत सुंदर विवेचन वहां किया है। जो लगभग महने दो महने अपने यहां चलाया होगा। माने चार अनुयोग की चर्चा लगभग दो महने हमने पहने यहां की है। अर लेकिन हमारे को लगभग एक प्रवचन में या अधिक्षम दो प्रवचनों में हमें चार अमयूगों की चर्चा करनी हैं अनुयुग मने शास्तरों की कःफन करने की पद्दती हमारे जो साहित लिखा उनकी लेखन पद्दती किस कतार की रही इन सब बातों की बहुत सुन्दर व्याक्या, जिन्वाडी मा, उसकी रचना कैसे हुई है, कितने रूपों में उन शा्टरों को विवाजित किया जा सकता है, बहुत सुन्दर, मारं में रोचक, चर्चाएं, इन चार अमयुगों के बारे में होने वाली हैं, जो सारी चर्चा हम कल यहां समय करें हैं आज की बात को यहीं वेरा मुझा करें